उत्तर प्रदेश की फिलहाल जो खबर आ रही है, क्योंकि उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा राज्य और बताया जा रहा है जो उत्तर प्रदेश जीत जाता है वो गद्दी दिल्ली की सीधा पा लेता है। अब यहाँ पे बड़े नामों के बारे में बात कर लेते हैं, तस्वीरों के साथ आपको फिलहाल दिखा देते हैं कि कौन हो सकता है जो उम्मीदवार जिन्हें दोबारा भी टिकट मिल सकती है और उन्हीं क्षेत्रों से मिल सकती है। राजनाथ सिंह, यूनियन मिनिस्टर राजनाथ सिंह लखनऊ से पहले भी चुनाव जो है वो लड़ चुके हैं। रवि किशन का नाम आया था पहले गोरखपुर से, पहले यहां से अगर देखा जाए तो उम्मीदवार योगी आदित्यनाथ हुआ करते थे, अब गोरखपुर से जो एमपी है वो रवि किशन है। सुब्रत पाठक का भी नाम सामने आ रहा है कन्नौज से, जो जायंट स्लेयर स्मृति ईरानी बताई जा रही है। अब स्मृति ईरानी ने तो अपने घर का गृह प्रवेश भी कर लिया अमेठी में, तो एक तरीके से ये पहले से ही हिंट मिल चुका था कि उन्हें दोबारा वहीं पर चुनाव लड़ने दिया जाएगा अमेठी से ही। और साध्वी निरंजन ज्योति फतेहपुर से बताया जा रहा है कि वो दोबारा चुनाव वहां से लड़ सकती है। अब यहीं पर अगर मध्य प्रदेश की भी बात कर लेते हैं, बीजेपी का जो एमपी का ब्लूप्रिंट है वो भी आपको जानकारी दे देते हैं। Shivraj Singh Chouhan जो इतने लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहे हैं मध्य प्रदेश के, उन्हें अब लोकसभा की टिकट मिल सकती है, ये फिलहाल खबर आ रही है। अब क्या वो भोपाल से चुनाव लड़ेंगे या वो विदिशा से चुनाव लड़ेंगे, इसके ऊपर अभी निर्णय लेना बाकी है। Four four out of the five sitting MPs unlikely to get tickets, ये एक बड़ी खबर हो सकती है, क्योंकि जहां तक हमने देखा कि पश्चिम बंगाल में ज्यादातर रिपीट किया जा रहा है, सेम विद उत्तर प्रदेश, लेकिन हो सकता है, प्रज्ञा जानकारी मिल रही है कि मध्य प्रदेश में कुछ फेरबदल हो सकता है।
बिल्कुल हमें बताया गया सोर्सेज सूत्रों के द्वारा कि चार से पांच एमपी है जिनको हो सकता है टिकट ना मिले, पर Shivraj Singh Chouhan के लिए कहा गया कि वो बिल्कुल कॉन्टेस्ट करेंगे और मोस्ट लाइकली है कि वो विदिशा से कॉन्टेस्ट करें। और कुछ एमपीज ऐसे थे जिनको असेंबली चुनाव लड़ाया गया था, उनमें से दो तीन एमपीज ऐसे हैं जिनको वापस ये लोकसभा का चुनाव लड़ाया जाएगा, जिसमें फग्गन सिंह कुलस्ते यूनियन मिनिस्टर जो कि हैं थे और गणेश सिंह वो भी चुनाव लड़ सकते हैं, ये हमें बताया गया। ज्योतिरादित्य सिंधिया का बहुत चांस है कि वो चुनाव लड़ेंगे, ये बताया गया कि वो चुनाव लड़ेंगे। You know इन सबको देखते हुए मोटा मोटी ये कहा जा रहा है कि बहुत ज्यादा सीटों का फेरबदल, टिकटों का फेरबदल नहीं है, पर चार से पांच एमपी ऐसे हैं जिनको टिकट हो सकता है रिपीट ना कराई जाए।